Hello students, welcome back to my channel. आज जो चैप्टर हम स्टार्ट करने जा रहे हैं उस चैप्टर का नाम है final account of cooperative society. अब ये जो चैप्टर है इसका सोल्यूशन अगेन दो पार्ट में डिवाइडेड है। हमको बनाना है income and expenditure account and जो दूसरा पार्ट है उसमें हमको बनाना है बैलेंस शीट। वैसे मैं आपको बता दूं ये जो चैप्टर है ना पूरा फॉर्मेट बेस्ड है। इनकम एंड एक्सपेंडिचर का पूरा एक फॉर्मेट है, वो फॉर्मेट आपको याद होना चाहिए। सिमिलरली सेम बैलेंस शीट का भी फॉर्मेट है जो आपको याद करना पड़ेगा। कौन सी चीज़ किसके अंदर जाती है ये आपको याद रखना पड़ेगा, उसके बाद ही आप सोल्यूशन प्रिपेयर कर सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक काम करता हूँ, हमारा जो इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट है और जो बैलेंस शीट है इसका फॉर्मेट आपको बता देता हूँ, ये आपको आपके टेक्स्ट बुक में भी मिलेगा। तो ये रहा हमारे इनकम एंड एक्सपेंडिचर का जो फॉर्मेट है। अब ये साइड है एक्सपेंस एंड ये साइड है इनकम। इन लोगों ने क्या किया है, एक्सपेंस को है ना डिवाइड कर दिया है तीन मेन हेडिंग्स में, ठीक है। तो जब भी कोई एक्सपेंस होगा तो हम लोग उसको देखेंगे क्या वो प्रॉपर्टी से रिलेटेड है तो वो प्रॉपर्टी एक्सपेंसेस के अंदर आएगा, जैसे for example property tax, water tax, electricity charges. और अगर वो खर्चा सर्विस से रिलेटेड है तो वो आ जाएगा एस्टैब्लिशमेंट चार्जेस के अंदर। एंड जो हमारा अदर है इसके अंदर सिर्फ दो ही एक्सपेंसेस आते हैं, डेप्रिसिएशन और प्रोविजन फॉर टैक्स, ठीक है। ओके, तो income and expenditure comparatively easy है। बात करें इनकम की तो इनकम के भी तीन, अ, से चार हेड। पहला है कलेक्शन फ्रॉम मेंबर्स जो कि प्रॉपर्टी एक्सपेंसेस का होगा। दूसरा है कलेक्शन फ्रॉम मेंबर्स जो कि एस्टैब्लिशमेंट या सर्विस चार्ज का होगा। Then जो भी इंटरेस्ट या डिविडेंड हम लोग रिसीव करेंगे वो आ जाएगा यहाँ पर। एंड अदर इनकम में आएगा ट्रांसफ़र फीस, टावर रेंट और सेल ऑफ स्क्रैप, ठीक है। ये सारे हमारे अदर इनकम है। बात करें बैलेंस शीट की तो बैलेंस शीट का फॉर्मेट उससे भी ज़्यादा बड़ा है। आप देख सकते हैं कितना बड़ा फॉर्मेट है। अ, सबसे पहले तो बात करें अगर हम लोग तब एसेट्स में जो सबसे पहला एसेट है वो आएगा कैश बैलेंस। जितने भी cash in hand, cash at bank वो इस हेड के अंदर आएंगे। सेकंड हेडिंग की बात करें तो वो है इन्वेस्टमेंट्स का, जिसके अंदर सारे तरीके के इन्वेस्टमेंट्स आएंगे। तीसरा है स्टाफ प्रोविडेंट फंड, फिर loans and advances, then sundry debtors. Sundry debtors के अंदर ये ड्यू फ्रॉम मेंबर्स हर समय आएगा ही आएगा। एंड लोन्स एंड एडवांसेस में प्रीपेड एक्सपेंस, ये ज़्यादातर समय रहेगा ही रहेगा। फिर बात करते हैं करंट एसेट्स, जिसके अंदर सारे करंट एसेट्स आएंगे। जो स्टॉक को मैं हाईलाइट कर देता हूँ, स्टॉक करंट एसेट्स का पार्ट होगा। फिर फिक्स्ड एसेट्स, ये सारे फिक्स्ड एसेट्स हैं हम लोगों के, यहाँ पर ये ख़त्म नहीं होता है। फिर आता है मिसेलिनियस एक्सपेंसेस एंड लॉसेस, जिसके अंदर गुडविल आएगा। अदर आइटम है जिनके अंदर security deposit, sorry water deposit और Electricity डिपॉजिट वगैरह वगैरह आता है। एंड फिर आएगा इनकम एंड एक्सपेंडिचर, जिसके अंदर हमारे अक्यूमुलेटेड लॉसेस होंगे। एंड then last part है करंट लॉसेस। तो ये हमारा सारा एसेट्स का पार्ट था। सिमिलरली इसी तरीके से लाइबिलिटीज़ का भी पार्ट दिया है। यहाँ दिया share capital, then reserve fund, फिर उसके बाद आएगा staff provident fund, secured loan, unsecured loan, then deposits, and फिर आएगा current liability, then unpaid dividends, interest accrued but due and not paid, other liabilities, income and expenditure account. ये सारी सारी चीज़ें आने वाली है, ठीक है। अच्छा, ये जो पार्ट है दोनों फॉर्मेट, ये मैं आपको एक एग्जांपल के द्वारा समझाने की कोशिश करता हूँ कि किस तरीके से आपको याद करना है, ठीक है। इसमें मैं आपकी ज़्यादा हेल्प नहीं कर सकता because इसमें कुछ समझाने जैसा नहीं है। फॉर्मेट याद होगा, फॉर्मेट वाइज आपको एंट्रीज करते चले जाना है, ठीक है। तो मैं आपको एक एग्जाम्पल करके बताता हूँ, उसमें आपको ज़्यादा बेटर तरीके से समझ में आ जाएगा। तो ये रहा हमारा एग्जाम्पल जिसको हम लोग को सॉल्व करना है। क्वेश्चन में बोला from the following trial balance prepare final accounts in prescribe format as applicable legal provisions. Evershine cooperative society housing society का ये ट्रायल बैलेंस है जिसकी मदद से हमको क्या बनाना है, फाइनल अकाउंट बनाना है। फाइनल अकाउंट बनाने के लिए सबसे पहले हमको दिया है कैश इन हैंड। देखो मैं क्या लिख रहा हूँ, कैश बैलेंस। बैलेंस शीट में जो सबसे पहला हेड होता है कैश बैलेंस का, कैश एंड बैंक बैलेंस का, इसके अंदर आने वाला है, ठीक है। ओके, कैश एंड बैंक दिया, अगेन मैं क्या लिखूंगा, C B. Due for members, ये जाता है सन्ड्री डेटर्स में, सन्ड्री डेटर्स। देखो मैंने हाईलाइट भी किया था आप लोग के लिए, यहाँ मैंने आपको कहा था ड्यू फ्रॉम मेंबर्स, देखो ये रहा। इस तरीके से आपको याद रखना पड़ेगा, मुझे तो याद है इसे मैंने फटाक से पकड़ लिया। उसके बाद है वाटर पंप। वाटर पंप हमारा फिक्स्ड एसेट है, एफ ए। देखना चाहते हो, ये रहा, देखो वाटर पंप फिक्स्ड एसेट्स है। उसके बाद बारी आता है deposit from electricity, other items में आता है। अदर आइटम्स में दिखा देता हूँ, ये रहा Electricity डिपॉजिट, वाटर डिपॉजिट, ठीक है। तो देखो डिपॉजिट फॉर वाटर भी दिया, ये भी अदर आइटम्स में जाएगा। Property expense, property expense, property expenses में ही जाएगा, ठीक है। Property taxes, sorry, property taxes, property expenses का पार्ट है ये रहा, है ना। उसके बाद इस तरीके से मार्किंग करना है, मार्किंग राइट हो गया तो सब अपने आप राइट हो जाएगा। वाटर चार्जेस भी क्या है, property expenses. Common electricity charge, ये क्या है, ये जाएगा हम लोग का एस्टैब्लिशमेंट चार्जेस के अंदर। सब्सक्रिप्शन फंड, ये भी एस्टैब्लिशमेंट चार्जेस के अंदर है। प्रिंटिंग एंड पोस्टेज, ये भी एस्टैब्लिशमेंट एक्सपेंसेस के है। चेक कर लेता हूँ मैं एक बार। आ, देखो ये रहा कॉमन Electricity चार्जेस, ये सब्सक्रिप्शन, कन्वेंस, प्रिंटिंग सही है। तो हम लोग आगे बढ़ते हैं, कन्वेंस भी आ जाएगा एस्टैब्लिशमेंट एक्सपेंसेस के अंदर, ये भी एस्टैब्लिशमेंट एक्सपेंसेस के अंदर। Audit fees again establishment expense, security charges establishment expense, debit side खत्म। फिर कलेक्शन फ्रॉम मेंबर्स, तो कलेक्शन फ्रॉम मेंबर्स में ही जाएगा सबसे टॉप पे, ये रहा यहाँ पर आ, पहले वाले में। फिर उसके बाद बारी है कलेक्शन फ्रॉम मेंबर्स, ये भी जाएगा कलेक्शन फ्रॉम मेंबर्स सेकंड वाले पार्ट के अंदर। फिर मेंबर्स डिपॉजिट दिया, मेंबर्स डिपॉजिट डिपॉजिट में जाता है। कहाँ है मेंबर्स डिपॉजिट, मैं आपको दिखा दूँ, ये रहा, देखो यहाँ पर दिया हुआ है deposit from members, deposit heading है, डिपॉजिट के अंदर आता है, ठीक है। तो आपको सबसे इंपॉर्टेंट काम आपको याद होना चाहिए कौन सी चीज़ कहाँ जाती है। अब देखो इंटरेस्ट दिया है, ये जाएगा आईडी में, दोनों ही, ID means interest and dividend, ये थर्ड पार्ट था ना हमारा इसके अंदर। और उसके बाद बाहर ही आएगी sinking fund reserve and surplus है, And, uh, statutory reserve, reserves and surplus है, बैलेंस दिया है और ये जाएगा शेयर कैपिटल के अंदर। देन फिर ऑथराइज शेयर कैपिटल दिया है। मैं आपको बता दूं ऑथराइज शेयर कैपिटल ये जो एडजस्टमेंट है इसमें कुछ सॉल्व नहीं करना है, सिर्फ लिख देना है, कैसे लिखना है वो मैं बता दूंगा आपको। फिर डेप्रिसिएशन दिया है, water pump, water pump depreciation minus करेंगे और जो हमारा ये यहाँ पर अदर एक्सपेंसेस है ना, यहाँ पर डाल देंगे, ठीक है, ओके। फिर क्या एडजस्टमेंट है, कलेक्शन फ्रॉम मेंबर्स और सर्विस चार्ज इंक्लूड। सर्विस चार्ज मतलब ये वाला, इसके अंदर क्या इंक्लूड किया है, सौ रुपये हमने इंक्लूड कर दिया एंट्रेंस फीस का और वन फोर फोर इंक्लूड कर दिया सिंकिंग फंड का, दोनों ही लाइबिलिटी में जाते, ठीक है। एंट्रेंस फीस भी लाइबिलिटी में जाएगा, कंट्रीब्यूशन टू सिंकिंग फंड भी लाइबिलिटी में जाएगा। तो क्या करेंगे, यहाँ से माइनस कर देंगे और उसको लाइबिलिटी में जाके लिख देंगे और कोई एडजस्टमेंट नहीं है। तो हम लोग हमारा सम शुरू कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग जाएंगे हमारे सोल्यूशन के फॉर्मेट के अंदर। यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ क्या करना है। यहाँ पर हम लोग लिख देंगे इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट, ये साइड डेबिट, ये साइड क्रेडिट, यहाँ पर आ जाएगा आपका एक्सपेंसेस, यहाँ पर रुपीस का साइन, यहाँ पर आ जाएगा आपका इनकम। हम लोग एक काम करेंगे, पहले इनकम एंड एक्सपेंडिचर पूरा बना लेंगे, देन फिर बैलेंस शीट एसेट साइड पे जाएंगे। आप अपने हिसाब से करते हो, जैसा आप लोग को लगता है कि सही आप वैसा कर सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहला हेडिंग मैं डाल देता हूँ। सबसे पहला हेडिंग आएगा प्रॉपर्टी एक्सपेंसेस का, राइट। यहाँ पर आ जाएगा प्रॉपर्टी एक्सपेंसेस, ठीक है। प्रॉपर्टी एक्सपेंसेस के अंदर सबसे पहला पार्ट वो है, हम्म, ये रहा प्रॉपर्टी टैक्स और वाटर चार्जेस। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ प्रॉपर्टी टैक्सेस और वाटर टैक्सेस, दोनों की अमाउंट मैं अंदर लिख दूंगा। अमाउंट है दोनों का, आ, ये रहा टेन थ्री फोर सिक्स और सेवन फाइव वन थ्री। मैं यहाँ पर जाके लिख देता हूँ वन, सॉरी अंदर लिख देता हूँ, देन टोटल करके बाहर लिख दूंगा one zero three four six and दूसरे का था सेवन फाइव वन थ्री, ठीक है। टोटल कर देता हूँ और कोई प्रॉपर्टी एक्सपेंस है ही नहीं, देखो कहीं पे भी मैंने पी ई लिखा ही नहीं है, ठीक है। तो टोटल करके बाहर लिख देते हैं ten three four six plus seven five one three, तो आ रहा है सत्रह हज़ार वन सेवन एट फाइव नाइन, ठीक है। अब बारी आ गई एस्टैब्लिशमेंट एक्सपेंसेस की। तो एस्टैब्लिशमेंट एक्सपेंसेस का मैं ये डाल देता हूँ हेडिंग, यहाँ पर आ जाएगा एस्टैब्लिशमेंट एक्सपेंसेस। इसके अंदर कई सारे एक्सपेंसेस हैं। तो सबसे पहला तो था कॉमन इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंस, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ कॉमन इलेक्ट्रिसिटी। कॉमन इलेक्ट्रिसिटी का अमाउंट है ये रहा दस दो सौ चालीस, तो मैं लिख देता हूँ यहाँ पर दस दो सौ चालीस। देन आएगा सब्सक्रिप्शन, तो मैं लिख देता हूँ शॉर्ट में सब्सक्रिप्शन। अमाउंट ले लेते हैं थर्टी सिक्स, यहाँ मैं डाल देता हूँ थर्टी सिक्स। उसके बाद है हमारा ऑफिस एक्सपेंस, तो मैं यहाँ डाल देता हूँ ऑफिस एक्सपेंस शॉर्ट में। ऑफिस एक्सपेंस का अमाउंट है three four two five, three four two five. Then उसके बाद आएगा प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी, तो मैं शॉर्ट में लिख देता हूँ प्रिंटिंग। प्रिंटिंग का अमाउंट है सेवन सेवन सिक्स, तो सेवन सेवन सिक्स। उसके बाद जाए तो है कन्वेयंस, कन्वेयंस है पाँच सौ सत्तर, तो मैं लिख देता हूँ कन्वेयंस पाँच सौ सत्तर। उसके बाद सब्सक्रिप्शन फॉर हाउसिंग, तो मैं लिख देता हूँ सब्सक्रिप्शन और है पाँच सौ, तो यहाँ पर आ जाएगा पाँच सौ। उसके बाद है ऑडिट फीस, तो यहाँ मैं लिख देता हूँ ऑडिट फीस, ऑडिट फीस है हज़ार, तो यहाँ मैं डाल देता हूँ हज़ार, ठीक है। तो अब ये सारे खर्चों का टोटल भी करना है। ऑडिट फीस के बाद सिक्योरिटी चार्जेस लास्ट है, तो मैं लिख देता हूँ सिक्योरिटी चार्जेस अमाउंट है तेरह हज़ार आठ सौ पचास, एंड फिर इसका हम लोग कर देंगे टोटल। तो मैं कर देता हूँ टोटल, टोटल करेंगे तो आएगा दस हज़ार दो सौ चालीस प्लस छत्तीस plus three four two five plus seven seven six plus five seven zero plus five double zero plus one triple zero plus one three eight five zero, तो आ रहा है thirty thousand three nine seven. यहाँ मैं लिख देता हूँ thirty thousand three nine seven. एक बार फिर से क्रॉस वेरीफाई कर लेता हूँ, बिकॉज अगर एक भी टोटल गलत हो गया तो पूरा सम गलत हो जाएगा। Three four two five plus seven seven six plus five seven zero plus five double zero plus one triple zero three one eight five zero, right, उतना ही आ रहा है। ओके, उसके बाद बारी आएगी हमारे थर्ड और आखिरी एक्सपेंसेस की। थर्ड है हमारा अदर एक्सपेंसेस, जिसके अंदर डिप्रिसिएशन आने वाला है, तो मैं लिख देता हूँ डिप्रिसिएशन। डिप्रिसिएशन था वाटर पंप के ऊपर, राइट। तो वाटर पंप कितना दिया, वाटर पंप हम लोग को दिया था, ये रहा वाटर पंप दिया फोर वन वन थ्री, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ फोर वन वन थ्री इंटू पंद्रह परसेंट था, तो फिफ्टीन डिवाइड बाई हंड्रेड, तो डिप्रिसिएशन मिल जाएगा हम लोग को, डायरेक्टली बाहर लिख देता हूँ, ठीक है। Okay, so four one one three into fifteen divide by hundred, छः सौ सत्रह कर देता हूँ शॉर्ट, राउंड ऑफ करके, सिक्स वन सेवन, यहाँ पर मैं डाल देता हूँ six one seven six one seven, ठीक है। ओके, सो अब बारी आएगी हमारे इनकम की। अब इनकम में सबसे पहला यहाँ पर है, सबसे पहला इनकम यहाँ पर आएगा कलेक्शन फ्रॉम मेंबर्स, तो मैं लिख दूंगा कलेक्शन फ्रॉम मेंबर्स। इसके अंदर आएगा प्रॉपर्टी एक्सपेंसेस, एक ही है तो मैं डायरेक्टली लिख देता हूँ बाहर ही, property expenses thirty seven, thirty seven zero five six I guess, right. फिर आएगा सेकंड वाला जिसमें एडजस्टमेंट है, कलेक्शन फ्रॉम मेंबर्स, ठीक है, सर्विस चार्ज वाला है, सर्विस चार्ज अमाउंट है इसका five one four, five one four zero. इसमें से हमको हमारा एडजस्टमेंट है, तो एडजस्टमेंट की चीज़ें दोनों ही सब्ट्रैक्ट करनी है। एंट्रेंस फीस भी लाइबिलिटी में जाएगा और जो हमारा सिंकिंग फंड है वो भी लाइबिलिटी में जाएगा। ये रहा हंड्रेड और वन फोर फोर ज़ीरो, दोनों ही माइनस करना है, तो यहाँ से मैं हंड्रेड माइनस कर देता हूँ, वन फोर फोर ज़ीरो भी माइनस कर देता हूँ, बैलेंस शीट में चला जाएगा रिजर्व्स एंड सरप्लस के अंदर। माइनस करके बचेगा माइनस सौ minus one four four zero, तो आ रहा है तीन हज़ार छः सौ। मैं बाहर लिख देता हूँ तीन हज़ार छः सौ। फिर बारी आएगी हमारे नए हेडिंग की, इंटरेस्ट एंड डिविडेंड थर्ड वाला, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ इंटरेस्ट एंड डिविडेंड, राइट। तो डिविडेंड के अंदर, इसके अंदर दो थे, इंटरेस्ट ऑन एफडी और था interest on SB saving bank account, ठीक है। तो ज़रा चेक कर लेते हैं दोनों का अमाउंट कितना है। दोनों का अमाउंट दिया है, ये रहा, एक का अमाउंट दिया है थ्री ज़ीरो वन सेवन, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ थ्री ज़ीरो वन सेवन, राइट। उसके बाद दूसरे का है वन डबल ज़ीरो फाइव, मैं लिख देता हूँ वन डबल ज़ीरो फाइव। फिर इसको टोटल करके बाहर लिख देंगे। टोटल करें तो टोटल आ रहा है three zero one seven plus one double zero five, तो फोर ज़ीरो टू टू आ रहा है, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ फोर ज़ीरो टू टू, ठीक है, ओके। उसके बाद फोर्थ वाला अदर वाला तो कुछ है नहीं, लेकिन फिर भी मैं लिख देता हूँ, इसमें कहीं पे भी अदर नहीं आया तो मैं डैश कर देता हूँ। अदर्स के अंदर आता क्या है वैसे, अदर्स के अंदर आता अगर होता इस समय तो, तो उसके अंदर आता है ट्रांसफ़र फीस, उसके अंदर आता है रेंट, सेल ऑफ स्क्रैप, ये सारी चीज़ें आ जाती, ठीक है। बट अच्छी बात है कि सब में नहीं है, तो इसका मतलब हम लोगों का एक पार्ट हो गया है ऑलमोस्ट कंप्लीट, सिर्फ टोटल करना बाकी है। तो टोटल करते हैं हम लोग, टोटल करेंगे। सबसे पहले टोटल, अ, क्रेडिट साइड का करना है। क्रेडिट साइड का टोटल करके हम लोग यहाँ पर पहले ही लिख सकते हैं। अगर आंसर पॉजिटिव आ रहा है तो हम लोग सरप्लस लिख देंगे, अगर नेगेटिव आया तो लॉस डेफिसिट आ जाएगा, ठीक है, ओके। सो thirty seven zero five six plus three six zero plus four zero two two, तो आ रहा है फोर्टी फोर सिक्स सेवेंटी एट, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ फोर्टी फोर सिक्स सेवेंटी एट, यहाँ पर भी आ जाएगा फोर्टी फोर सिक्स सेवेंटी एट, ठीक है। ये हमारा टोटल है इस साइड का। अब इसको हम लोग इन दोनों से माइनस कर दें तो देखो minus six one seven minus three three zero three nine seven minus one seven eight five nine, तो आंसर माइनस में आ रहा है, मतलब लॉस हो रहा है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर डाल देता हूँ माइनस फोर वन फाइव नाइन, ये डेफिसिट है हम लोग का, ठीक है। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ डेफिसिट। पॉजिटिव होता तो सरप्लस होता, ये आ गया हम लोग का डेफिसिट, ठीक है। एक बार कैलसी पर फिर से चेक कर लूँ अमाउंट, फोर वन सॉरी फोर वन नाइन फाइव, ठीक है। तो यहाँ मैं चेंजेस कर देता हूँ, यहाँ आएगा नाइन फाइव। तो अब हम लोग का डेफिसिट भी आ चुका है, तो अभी हम लोग, अ, बैलेंस शीट की ओर जा सकते हैं। तो अब जो हम लोग बनाएंगे ये हमारा बैलेंस शीट जो कि काफ़ी बड़ा है फॉर्मेट वाइज, जो चीज़ नहीं दी गई वो भी हम लोग लिख देंगे क्योंकि पहला समय। Then फिर आप चाहो तो उसको इग्नोर कर सकते हो, बट मेरी मानो तो आप लिख दो, ठीक है, एंड पूरा फॉर्मेट ही याद कर लो सेफ साइड होने के लिए, ठीक है। तो सबसे पहला हेडिंग आने वाला है, हम लोग एसेट साइड से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला आएगा हमारा कैश एंड बैंक बैलेंस, ठीक है। क्या सब में कैश या कैश बैंक बैलेंस था? हाँ था। तो उसकी एंट्री अगर हम लोग करें तो सब में सबसे पहले था ये रहा, दो कैश थे, cash in hand cash at bank. तो मैं लिख देता हूँ cash in hand cash at bank, यहाँ लिख दिया। उसके बाद यहाँ पर से जाएंगे एंड दोनों का अमाउंट ले लेंगे, ये रहा इसका अमाउंट, ये रहा इसका अमाउंट। तो मैं यहाँ जाके लिख देता हूँ, यहाँ पर आ जाएगा थ्री नाइन नाइन फाइव एंड इसका आ जाएगा नाइन्टी थ्री वन फोर फोर, ठीक है। तो ये हो जाएगा हम लोग का कैश। अगर आप चाहो तो ना इसका भी सेम वैसे ही कर सकते हो जैसे हम लोग ने इसमें किया था ना, यहाँ पर अंदर लिख के three nine nine five and ninety three one four four and then total कर दो। ऐसा भी करोगे तो भी चलेगा एंड बाहर लिखते तो भी चल जाता, इतना कोई ज़्यादा इशू आता नहीं। Three nine nine five plus ninety three one four four, तो टोटल आता है नाइन्टी सेवन और वन थ्री नाइन। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ ninety seven, ninety seven one three nine, ठीक है। सो ये हो गया हमारा एक पार्ट कंप्लीट, कैश, अ, वाला पार्ट तो हो गया। सेकेंड अब हेडिंग में आता है इन्वेस्टमेंट। क्या कहीं पे भी हमने इन्वेस्टमेंट करके मार्क किया है? अगर नहीं किया है तो मैं क्या कर देता हूँ, इसके सामने लिख देता हूँ नील, ठीक है। आप लोग सोच रहे होंगे कि मुझे कैसे पता इन्वेस्टमेंट आएगा, तो ये था ना हमारा फॉर्मेट, देखो ये रहा कैश, इसकी एंट्री की, फिर इन्वेस्टमेंट। अभी लाइन से कौन आने वाला है, स्टाफ प्रोविडेंट फंड। पूरा सम रीड कर दिया, कहीं पे भी स्टाफ प्रोविडेंट फंड नहीं था, लेकिन मैं लिख के नील कर देता हूँ ताकि आपको याद रहे कि ऐसा फॉर्मेट भी है, ठीक है। तो हमने डाल दिया स्टाफ प्रोविडेंट फंड एंड यहाँ मैं लिख देता हूँ नील, ठीक है। उसके बाद बारी आएगी फोर्थ की। फोर्थ वाला क्या है मुझे भी नहीं पता, मैं भी चेक कर लेता हूँ। अब आने वाले हैं लोन्स एंड एडवांसेस। क्या सब में लोन्स एंड एडवांसेस था? अगर था तो लिख देंगे, नहीं था तो नील कर देंगे। तो यहाँ पर मैं डाल देता हूँ लोन्स एंड एडवांसेस, ठीक है। लोन्स एंड एडवांसेस में भी नहीं था सब में, तो मैं यहाँ पर डाल देता हूँ नील। उसके बाद बारी आएगी पाँचवें की। पांचवा है हम लोगों का फॉर्मेट वाइज, अ, सन्ड्री डेटर्स। सब में सन्ड्री डेटर्स था, मेंबर्स था ना, ड्यू फ्रॉम मेंबर्स, वही सन्ड्री डेटर्स था। तो यहाँ पर मैं डाल देता हूँ सन्ड्री डेटर्स, सन्ड्री डेटर्स के अंदर और कोई एंट्री नहीं है, सिर्फ एक ही एंट्री है, तो डायरेक्टली हम लोग बाहर ही लिख देंगे, ठीक है। एक से ज़्यादा होता तो अंदर लिख के फिर टोटल करके बाहर लिख सकते थे, ठीक है। ड्यूज़ फ्रॉम मेंबर, ठीक है, और इसका अमाउंट था, चेक कर लेते हैं ड्यू फ्रॉम मेंबर्स कितना है भाई, अम, ये रहा ड्यूज फ्रॉम मेंबर 52903, तो लिख देते हैं 52903, ठीक है, ओके। फिर आएगा हम लोगों का, चेक करना पड़ेगा, अ, करंट एसेट्स, ये रहा करंट एसेट्स। पहला समय तो हम लोग देख देख के कर सकते हैं, देन फिर आपको याद रखना पड़ेगा आगे के लिए। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ सिक्स्थ वाला हेडिंग, सिक्स्थ वाले हेडिंग में आएगा करंट एसेट्स, रहेगा तो लिखेंगे, नहीं है तो डैश कर देंगे। पूरा सम रीड कर लिया, कहीं पे भी करंट एसेट्स नहीं आया था तो नील हो जाएगा। उसके बाद बारी आती है सेवेंथ वाले की। सेवेंथ वाले में आएगा, सेवेंथ वाले में है फिक्स्ड एसेट्स, हाँ सब में फिक्स्ड एसेट्स तो था, फिक्स्ड एसेट्स था, ये रहा वाटर पंप था ना फिक्स्ड एसेट्स, प्लस इसमें एडजस्टमेंट भी था डिप्रिसिएशन का, तो वो भी हम लोग साथ साथ में ही कर देंगे। पहले मैं लिख देता हूँ फिक्स्ड एसेट, फिक्स्ड एसेट्स के अंदर क्या आएगा, फिक्स्ड एसेट्स के अंदर आएगा सबसे पहले वाटर पंप, ठीक है। अगर एक से ज़्यादा होते तो मैं भी ऐसे ही कर देता, अंदर लिख देता वाटर पंप था 4113, एंड इसमें से हम लोग डेप्रिसिएशन माइनस कर देंगे जो हमने पहले से निकाल कर रखा है 617, जो कि था 15% आई गेस, राइट। एंड इसको अगर हम लोग सॉल्व करें तो 4113 माइनस 617, तो आंसर आ रहा है 3496, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ 3496। ओके, तो सातवां वाला पार्ट भी कंप्लीट हो गया। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग एट्थ वाले पार्ट पे। एट्थ वाला पार्ट क्या है, फिक्स्ड एसेट्स के बाद, फिक्स्ड एसेट्स के बाद बारी आती है इसकी मिसलिनियस एक्सपेंसेस। देखो पूरा सम रीड करिए, कहीं पे भी मिसलिनियस एक्सपेंस था ही नहीं, तो मैं लिख के नील कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर आएगा मिसलिनियस एक्सपेंसेस एंड यहाँ मैं कर देता हूँ नील, या डैश भी कर दोगे तो भी चलेगा। फिर आएगा नाइन्थ वाला पार्ट, नाइन्थ वाले पार्ट में आएगा अदर आइटम्स। सब में अदर आइटम्स था क्या, पहले तो मैं देखूँ अदर आइटम्स, हाँ ये रहा अदर आइटम्स राइट, और सब में था भी अदर आइटम्स। तो पहले तो हेडिंग बना देते अदर आइटम्स का, यहाँ पर डाल दिया other items. And other items के अंदर अभी दो चीज़ें आने वाली हैं। अदर आइटम्स के अंदर एक तो था Electricity का डिपॉजिट, Electricity डिपॉजिट, और वाटर डिपॉजिट भी इसी में आने वाला है। तो लिख देता हूँ वाटर डिपॉजिट। Electricity डिपॉजिट का अमाउंट है, डिपॉजिट, डिपॉजिट, ये रहा five ninety five three eighty, तो मैं लिख देता हूँ five ninety five three eighty, अंदर लिख के five ninety five थ्री एटी। तो अगर टोटल करें तो टोटल आ रहा है five ninety five plus three eighty, तो नाइन सेवेंटी फाइव आ रहा है। तो मैं लिख देता हूँ बाहर nine seventy five. Okay, so other items भी हो गया। आगे बढ़ते हैं, अदर आइटम्स के बाद क्या आगे, अदर आइटम्स के बाद आगे आएगा नया, अ, हेडिंग जो कि है हमारा, अ, इनकम एंड एक्सपेंडिचर, जो कि नील है, करंट लॉसेस भी नील है, दोनों ही नील है। तो अगर मैं नहीं भी लिखूंगा तो भी चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन क्योंकि फर्स्ट टाइम है तो मैं लिख देता हूँ income and expenditure nil and current losses भी क्या है, नील। फिर हम लोग क्या करेंगे, टोटल कर देते हैं ज़रा बैलेंस शीट का, ठीक है। टोटल कर देंगे तो हम लोग को पता चल जाएगा कितना आ रहा है। तो मैं ये साइड पर टोटल कर देता हूँ। टोटल करने के लिए क्या करना पड़ेगा, प्लस करना पड़ेगा सबको। तो nine seven one three nine plus five two zero five two nine zero three plus three four nine six plus nine seventy five, तो आ रहा है one fifty four, uh, five one three. So मैं यहाँ पर लिख देता हूँ one fifty four five one three, five one three. अच्छा, आप लोग सोच रहे होंगे कि डेफिसिट आया, वो डेफिसिट को मैंने यहाँ क्यों नहीं लिखा। मैं क्या करूँगा पता है क्या, जो डेफिसिट आया ना इसको यहाँ पर जो सरप्लस आने वाला है ना उसी में एडजस्ट कर लूँगा, माइनस कर दूंगा। वैसे आप चाहो तो डेफिसिट यहाँ लिख के यहाँ पर छोड़ोगे तो भी सम टैली हो जाएगा, लेकिन अलग अमाउंट पे टैली होगा, टैली तो फिर भी होगा, बट, uh, लॉजिकली ये राइट है कि जब आपके पास सरप्लस है तो उसमें से लॉसेस को क्या कर दो, माइनस कर दो, ठीक है, ओके। तो अब हम लोग जाते हैं लाइबिलिटी साइड। लाइबिलिटी साइड पे सबसे पहले अभी हम लोग को क्या करना पड़ेगा, सबसे पहला आएगा शेयर कैपिटल, ठीक है। तो आपको याद होगा कि सबसे पहले हम लोग को ऑथराइज शेयर कैपिटल भी दिया था, जिसे मैंने आपको कहा था कि इसका एडजस्टमेंट कैसे करना है वो मैं बताऊंगा, वो यहाँ पर होने वाला है। सबसे पहले लिखेंगे शेयर कैपिटल। शेयर कैपिटल के अंदर सबसे पहले आएगा ऑथराइज्ड शेयर कैपिटल। ऑथराइज के अंदर हम लोगों को कितना शेयर्स दिया है उन लोगों ने, वो लोग ने हमको एडजस्टमेंट में दिया है two thousand shares of fifty each. तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ two thousand shares of rupees fifty each. अगर हम लोग इसका टोटल करें तो आएगा वन लाख, यहाँ मैं लिख देता हूँ वन लाख, ठीक है। ये आएगा नहीं टोटल का पार्ट, ये टोटल का पार्ट नहीं है, ठीक है। ऑथराइज शेयर कैपिटल टोटल होता है जो हमारा मेन टोटल में इंक्लूड होगा नहीं। मेन टोटल में कौन सा वाला आएगा, सब्सक्राइब्ड वाला, ठीक है। सब्सक्राइब वाला शेयर कैपिटल कौन सा है, जो हमको सम में दिया था ना, sixty shares of rupees, uh, fifty each, वो हम लोग लेंगे, ठीक है। Sixty shares of rupees fifty each, sixty into fifty करेंगे तो sixty, sixty into fifty, three thousand. तो ये थ्री थाउजेंड ये हमारे टोटल के अंदर आएगा। ऑथराइज शेयर कैपिटल सिर्फ इन्फॉर्मेशन है बताने के लिए, मैं आपको बता दूं ये कहाँ था, अ, ये रहा sixty shares of rupees fifty each, ठीक है, ओके। सब में सरप्लस भी दिया था लास्ट ईयर का, ये इनकम एंड एक्सपेंडिचर में चला जाएगा, ठीक है, ये मैंने मार्क नहीं किया था मार्क करते वक्त। ओके, सो शेयर कैपिटल का पार्ट तो हो गया कंप्लीट। अब बारी आने वाली है रिजर्व्स एंड सरप्लस की। तो रिजर्व्स एंड सरप्लस की एंट्री, अ, कर देते हैं, उसमें एडजस्टमेंट भी अगर आपको याद हो तो यहाँ मैं लिख देता हूँ Reserves and surplus. Reserves and surplus के अंदर जो सबसे पहला रिजर्व हम लोग को दिया था वो था स्टैट्यूटरी रिजर्व, ठीक है। तो हम लोग लिख देते हैं स्टैट्यूटरी रिजर्व। आप लोग सोच रहे होंगे कि ये कैसे आ रहा है, तो मैं आपको बता दूं स्टैट्यूटरी रिजर्व ये रहा, ठीक है। रिजर्व एंड सरप्लस में सबसे पहला कौन सा आता है, स्टैट्यूटरी रिजर्व, ठीक है। तो मैं यहाँ जाके लिख देता हूँ स्टैट्यूटरी रिजर्व। तो स्टैट्यूटरी रिजर्व हम लोग को सब में जो दिया है स्टैट्यूटरी रिजर्व का ओपनिंग बैलेंस, यहाँ मैं लिख देता हूँ ओपनिंग बैलेंस वो दिया है, स्टैट्यूटरी रिजर्व का ओपनिंग बैलेंस दिया ये रहा थर्टी एट, फोर सेवन, तो मैं भी यहाँ डाल देता हूँ thirty, thirty eight four seven zero, four seven zero. उसके बाद जो सिंकिंग फंड था वो इसी में ऐड होने वाला है, ठीक है। सिंकिंग फंड और जो एंट्रेंस फीस हमने किया था ना, कहाँ गया, यहाँ पर ये जो एडजस्टमेंट हमने किया था यहाँ पर, ये जो माइनस किया था एंट्रेंस फीस, ये जाएगा हम लोगों का स्टैट्यूटरी रिजर्व के अंदर और सिंकिंग फंड जाएगा सिंकिंग फंड के अंदर, ठीक है। तो मैं इसे यहाँ पर ऐड कर देता हूँ एंट्रेंस फीस को, यहाँ मैं शॉर्ट में लिख देता हूँ एंट्रेंस फीस जो कि था हंड्रेड, एंड टोटल करके हम लोग इसको डाल देते हैं बाहर, ठीक है। तो इन दोनों को अगर टोटल करेंगे तो thirty eight four seven zero तो आएगा plus hundred, thirty eight five seven zero. तो हम लोग यहाँ पर डाल देते हैं thirty eight five seven zero, ठीक है, ओके। उसके बाद जो दूसरा रिजर्व है वो है इसके अंदर सिंकिंग फंड का, ठीक है। सिंकिंग फंड का ओपनिंग बैलेंस हम लोग को दिया है thirty four five sixty, check कर लेते हैं कहाँ गया, ये रहा सिंकिंग फंड था ना थर्टी फोर फाइव सिक्सटी, तो यहाँ पर मैं डाल देता हूँ थर्टी फोर फाइव सिक्सटी, यहाँ पर आ जाएगा थर्टी फोर फाइव सिक्सटी। इसमें ही सिंकिंग फंड वाला प्लस कर देंगे जो कि था one four four zero I guess, और चेक कर लेते हैं, ये रहा one four four zero. And then इसको भी टोटल करके क्या कर देंगे, बाहर लिख देंगे। तो अगर इसका टोटल करें तो टोटल आएगा thirty four five sixty, thirty four five sixty plus one four four zero, तो आ रहा है छत्तीस हज़ार आ रहा है एग्जैक्टली थर्टी सिक्स थाउजेंड। तो मैं यहाँ डाल देता हूँ थर्टी सिक्स थाउजेंड, ओके। तो चलो ये भी हो गया। उसके बाद अगर भैया आगे बढ़े तो अभी हमारा फॉर्मेट वाइज बहुत सारी चीज़ें आने वाली है, जैसे for example staff provident fund नहीं है, सिक्योर्ड लोन नहीं था, तो दोनों ही नील होने वाले, तो मैं दोनों ही लिख देता हूँ। एंड यहाँ पर आ जाएगा हमारा थर्ड पार्ट के अंदर आएगा, शॉर्ट में लिख देता हूँ स्टाफ प्रोविडेंट फंड, क्या हो जाएगा nil. Secured loan S L short में लिख देता हूँ, नहीं है तो क्या हो जाएगा नील। उसके बाद अनसिक्योर्ड लोन नहीं है सब में, अनसिक्योर्ड लोन क्या हो जाएगा नील, ठीक है। फिर अनसिक्योर्ड लोन के बाद देखो ये नहीं था, ये नहीं था, अनसिक्योर्ड लोन डिपॉजिट्स था, ठीक है। फिर डिपॉजिट की एंट्री आएगी, यहाँ पर मैं लिखूंगा डिपॉजिट। डिपॉजिट कहाँ पर था मैं आपको बता देता हूँ। Electricity का डिपॉजिट नहीं है, दूसरा वाला डिपॉजिट, ये जो क्रेडिट साइड पे दिया था ना हम लोगों को, ये रहा मेंबर डिपॉजिट सात हज़ार एक सौ, इसी के अंदर आने वाला है। तो यहाँ पर मैं डाल देता हूँ मेंबर डिपॉजिट, एक ही है तो डायरेक्टली बाहर चला जाएगा सात हज़ार एक सौ। वैसे भी टैली नहीं होगा तो आपको पता चल जाएगा आपने कौन सी एंट्री मिस कर दी है। सात हज़ार एक सौ सही है। उसके बाद बारी आएगी सातवें हेड की। सातवां हेड कौन सा है हम लोगों का, तो जाके चेक कर लेते हैं। यहाँ पर आ रहा है सातवां हेड है करंट लाइबिलिटी। करंट लाइबिलिटीज़ में हम लोगों को, हम्म, नहीं, करंट लाइबिलिटी भी नील था, कोई भी करंट लाइबिलिटी नहीं है, अनपेड डिविडेंड नहीं है, इंटरेस्ट ड्यू नहीं है, अदर लाइबिलिटीज़ नहीं है, डायरेक्टली इनकम एंड एक्सपेंडिचर आने वाला है। तो मैं यहाँ जाता हूँ, पहला समय इसलिए हम लोग लिख रहे हैं, then फिर हम लोग आगे चाहिए तो अवॉइड कर सकते हैं। करंट लाइबिलिटी नहीं दिया तो मैं क्या कर देता हूँ, नील। आठवां पार्ट है हम लोगों का, अ, अनपेड डिविडेंड के ऊपर, तो मैं लिख देता हूँ अनपेड डिविडेंड नहीं दिया है, इसको भी हम लोग क्या कर देंगे, अ, नील कर देंगे, ठीक है। उसके बाद फिर, अ, नाइन्थ वाला पार्ट है इंटरेस्ट वाला पार्ट, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ इंटरेस्ट भी नहीं दिया है तो डैश कर देते हैं, नील कर देते हैं। इंटरेस्ट के बाद फिर बारी आती है अदर लाइबिलिटीज़ की। अदर लाइबिलिटीज़ भी सब में नहीं है तो अदर लाइबिलिटीज़ को भी हम लोग क्या कर देंगे, नील कर देंगे। डायरेक्टली आएगा हमारा ग्यारह वाला part which is income and expenditure surplus जो लास्ट ईयर का दिया है, कितना दिया इनकम एंड एक्सपेंडिचर का सरप्लस लास्ट ईयर का हम लोग को सब में दिया था, ये रहा, यहाँ पर दिया है सेवेंटी फोर, यहाँ पर मैं डाल देता हूँ, अंदर लिख देते हैं seventy four zero three eight. अब ये जो seventy four thousand zero three eight है, इसमें से हम लोग को कोई अप्रोप्रिएशन अगर होता है तो ठीक है, अप्रोप्रिएशन क्या होता है ये मैं आपको आगे आने वाले वीडियोस में बताऊंगा। यहाँ पर आप देख सकते हो, देखो सरप्लस में हम लोग क्या करते हैं, अप्रोप्रिएशन माइनस करते हैं, और अगर कोई करंट सरप्लस है तो ऐड कर देंगे, डेफिसिट रहेगा तो माइनस कर देंगे। तो मैं डेफिसिट है इस समय तो माइनस कर देता हूँ यहाँ पर डायरेक्टली डेफिसिट, और डेफिसिट का अमाउंट है फोर वन नाइन फाइव, तो इसको सॉल्व करके बाहर लिख देंगे डायरेक्टली, तो आएगा seven four zero three eight minus four one nine five, तो आ रहा है sixty nine eight forty, sixty nine eight forty three I guess. एक बार चेक कर लेते हैं, एट फोर्टी थ्री सही है। बस अब टोटल करेंगे, अगर टोटल सही आ गया इसका मतलब हमारा सम राइट है। आपको मैंने देखा कितना ज़्यादा टाइम लगा। अगर आपको फॉर्मेट याद नहीं है तो फॉर्मेट एक बार याद हो गया, आपने देखा होगा कुछ कुछ सम्स में ना कुछ कुछ चीज़ें बार बार रिपीट होती रहेंगी, तो वो आपको अपने आप ही याद होते चले जाएगा, ठीक है। इतना भी ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है। तो एक काम करते हैं, सबसे पहले काम करते हैं टोटल करके चेक करते हैं हमारा टैली हो रहा है या नहीं। तो आएगा three thousand plus thirty eight five seventy plus thirty six thousand plus seven thousand one hundred, उसके बाद आगे बढ़े तो आएगा प्लस 69,843। देखो एग्जैक्टली सेम आ गया, सम टैली हो गया, हमारा सम राइट है 154,513, सम टैली हो गया। अगर सम टैली नहीं होता तो मुझे पता चल जाता कहाँ पर मैंने क्या गड़बड़ किया एंड देन फिर वो हम लोग फाइंड कर लेते, ठीक है। तो ये था हमारा final account of cooperative society. थोड़ा लेंदी है बट अगर एक बार फॉर्मेट आ गया तो आपके लिए ये भी ईजी हो जाएगा। आगे आने वाली वीडियो, वीडियोज़ में हम लोग थोड़े और एक्स्ट्रा एडजस्टमेंट्स भी करेंगे नए नए, ठीक है। तब तक मैं चाहूँगा कि आप लोग ज़रा जो फॉर्मेट है वो फॉर्मेट मेमोराइज कर ले, याद कर ले, ताकि सम करते वक्त आपको इतना ढूंढना ना पड़े, बिकॉज हर समय हम पीछे जाके फॉर्मेट के अंदर नहीं देख सकते, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो आपको पता है क्या करना है, लाइक करो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो।